आप्र सब हैं अधर फके सामने वीडियो लेकल आई है केम के जो टाइमिंग होती है। वाज करके दिखाएंगे अगर जो केम हमारे घूम जाती है तो ओ सलाई कैसी करती है हमारी मसीन ठीक है दोस्तो आज हम बताएंगे आपको केम गुमने से स्लाई कैसी आती है और इसको ठीक करके दिखाएंगे आपको यह देखो आप पहले स्लाई कैसी होती है जब हमारी केम गुम जाती है न इसको दिखाएंगे आपको क्या दिक्कत आती है हमारे जो दोस्ते पर बोलेते हैं कि जो मशीन की केम गूम जाती है वो स्लाइश है नहीं देती उस पर वीडियो बनाओ तो आज मैंने सुचा कि चलो वीडियो बनाते है और आपको दिखाते है करें है ये ये ऐसे चलाइय आती है जिसे चलाइय आती है ये जैनर तक पाफी दिक्कत होती है ये जमारे टेलर वाई है भाई ये वहने मनें को काफी दिक्कत हो के यह इसे ही नहीं हो पाती है आज मुझे इसको नहीं दोस्ता हुआ है कि सबसे पहले क्या कि रहए है कि निकाल लेंगे गार ऐंड और नीचे की दानी वह फिरकी दोनों निखाव लेंगे अन्य खरा इसको फ़र्फिकभेशी 144 Mhm जान्द है मसीन का इसको खूल लेंगे क्योंकि इसके अंदर होती है केम केम की सेटिंग होनी बहुत ज़रूर ही है ये देखे आप यह है ना यह तो हमारी संत्री है और यह चिम्टा है और जिसके उपर यह लगवे हैंना यह केम है यह वाली ठीक है दोस्तों ये वाली अब इसमें दो पेंच होते है एक तो ये पेंच है और एक ये पेंच है दो पेंच है उसकी सेटिंग होती है मैं आज आपको सेटिंग बताऊँगा सबसे पहले ये पेंच पहले आप देख लो इसको कहां कहां पे ये एक तो ये पेंच होता है और एक ये वाला पें ठीक है दोस्तों लट्टू में तीन पेंच होते है आधा दोस्तों यह है लट्टू जो इसमें अंदर लगा हुआ है मसीर में उब इसमें चार पेंच होते है आपको देखना है गोर से आप डि Ergebnis चारं ची एक तो ही होता है बड़े वाला एक ही होताsayयब हो यह तैं में अब इसमेर जो पींच यह एक्ट बनाप यह ऐसे चलता यह मसीर में ऐसे अब इसमें क्या करना आपको ये वाला पेंच और इसकी बराबर वाला ये पेंच आई समझे में आपको ये और ये इसको सोड़ दा अब ये पेंच ये है मैं पेंच अब हमाय जो अपनी केम देखनी है न इस मेंच पर देखनी है कहां पर है हमारी फिलाल ये दे यह पेंच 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 पें यह पेच खोला एक और यह दूस्का वाला कि आसानी से खुल जाएगा कोई दिक्कत निया और अब इधर देखेंगे हमें जो है न ये wheel गुमाना है देखो इधर जो है न इसको पघटा है ऐसे ताकि हमारी game न गुमाना इसे पेच हेंपर रोक कर रखना है इसको ऐसे हम उठे से रोक ले और ये wheel गुमाना है ये देखे अब हम wheel गुमाएंगे तो लट्टु गुमेगा ये वाला पेंच ये आया ना पेंच ये ये देखे ये बड़े वाला पेंच है लट्टू का ठीक है दोस्तों और ये जैसे हम इसको ऐसे गुमाएंगे ऐसे ये जो ये पेंच है ये पेंच और ये केम का हमारा पेंच ये देखे आप ये वाला पेंच ये पेंच और ये यह और यह वाला पेंच और यह वाला पेंच बेलोकुल सामने अब यह क्या करेंगे हम इसको जाए ला यह पेंच है जो इसका केम का इसको टाइट कर लेंगे अच्छे से अब दोनों पेंच टाइट कर लेंगे है ठीक है दोस्तों यह हो गया यह केम की हमारी सेटिंग से ही हो गई अब इसको हम इसको टाइट कर लेंगे अब देखते हैं सिलाई अपनी सही आती है कि नए कि डब भी लगा लेंगे और फीट दर अपना जो दागा है यह डाल लेंगे कि अज़िए कि मेरे पास काफी मैंसी जारते की जी केम की जो सेटिंग होती है ना वो बताईए और मैं सूचा कि चलो आपकी डिमांड पर एक वीडियो बनाएगे केम की सेटिंग की ताकि आपको भी पता सिल जाए आपको मिस्त्री के पास जयाना ना पड़े आप अपने गर पर मशीन को ठीक कर लें ठीक है दोस्तों अब हम क्या करें चलाई देखते हैं यह देखें यह उपर की स्लाईड और यह नीचे की स्लाईड और यह पहले वाली स्लाईड थी यह देखें यह थी हमारी स्लाईड पहले जब हमारी केम गोम गई थी केम की सेटिंग सही करने के बाद अभी हमारी स्लाईड है यह देखें ठीक है दोस्तों अब इसको चला कर देखते हैं दुबार से कोई दीक दमी है स्लाई हमारी सही है और इस शिलाईगों देखें अब हम ने केम की सेटिंग कर लिए यह नीचे की चलाई है और यह उपडर की चलाई है ठीक है दोस्तों यह हमारे दोस्त है ना उन्होंने बोला था कि आप केम की सेटिंग पर एक वीडियो बनाओ इसलिए मैंने वीडियो बनाएक आपके पास बेज रहा हूं और एक चीज़ और वीडियो आपको अच्छी लग और मैं उस पर मेसेज पर वीडियो आपको बना के दूँगा ठीक है दोस्तों ओके